Hello everyone, मेरा नाम रोशन दिश्पंडे हैं आज मैं आपको डिस्कर्ट करना चाहता हूँ कि हम वाइबो प्लास्टो प्रिंटिंग और पैकेजिंग प्राइविट लिमिटेड का क्वालिटी अशुरंस कैसे दूसरे और्गनाइजेशन से अलग है और कैसे यह ज्यादा एफेक्टिव हैं इसके लिए हमने एक क्वालिटी अशुरंस में सिस्टमेटिक अप्रोज डेवलप किया है जो एंशुर करता है प्राड़क्ट और उसकी सर्विसेस कस्टमर के स्टैंडर्स को मीट कर सके जिसके लिए हम फोकस करते हैं क्वालिटी अशुरंस के साथ-साथ क्वालिटी कंट्रोल को भी हम फोकस करते हैं क्वालिटी अशुरंस में हम प्राड़क्ट के डिफेक्ट को अरेस्ट करते हैं हम यह मानते हैं कि product का quality control के साथ-साथ quality assurance करना भी बहुत ज्यादा important है quality control में हम जैसे product के defect को identify करते हैं लेकिन quality assurance में product के defect को arrest करते हैं और वो defect बबारा ना आए ये ensure करते हैं इसके लिए हमारी पूरी quality assurance team responsible रहती हैं इसके लिए हमने SOP systems develop किये हैं हमारे organizations में implement किये हैं जिसके वज़े से हमारा customer satisfy रहता है और अभी हम actual process में जाके देखेंगे कि कैसे हम और हमारी quality assurance team product की quality को कैसे control करती हैं और कैसे हम product की quality को assure करती हैं वैभफ Plasto Printing and Packaging Central India की सबसे बड़ी flexible packaging manufacturer है हमारा मकसद है आपके products को सुरक्षित और fresh रखना वैभफ Plasto मानते हैं कि हर packaging काफी महत्वपूर होती है इसलिए Plasto ने सबसे उचे technology और quality को अपनाया ताकी आपके products हमेशा attractive और सुरक्षित रहे वैभफ Plasto के साथ जुड़िये और आपके business को नए उंचाईयों तक ले जाए ये हमारा incoming material है जिसे हम raw material भी कह सकते हैं ये अभी role form में आए हैं इसका हमने unloading का process बनाया हुआ है जिसकी SOP बनाई हुई है तो unloading के time हम उस SOP को follow करते हैं जैसे की product की quality के साथ साथ हैजीन भी बहुत important होता है तो जब हम load unload करते हैं उसके बाद product को इन करने से पहले हम product की cleaning करते हैं जब vehicle आता है तो सबसे पहले vehicle का inspection किया जाता है vehicle inspection करना इसलिए important है क्योंकि उसमें जो raw material है वह हमारे processor में use होना है वह raw material की authority verify करने के लिए vehicle inspection करना बहुत important है जिसमें हैजीन से related points होते हैं vehicle clean होनी चाहिए, packing satisfactory होनी चाहिए, product secured with rope होना चाहिए vehicle trolley में leakage नहीं होना चाहिए, contamination नहीं होना चाहिए ये सब verify करने के बाद ही हम vehicle का unloading start करते हैं quality assurance person verify करता है और उसके बाद unloading अलाव करते हैं अगर इसमें कोई भी problem मिलता है तो हम vehicle reject करते हैं और material return करते हैं रोल के cleaning के बाद under inspection का sticker लगता है जिसमें material की सारी detail लिखी हुई होती है ये material सबसे पहले quarantine area में रखा जाता है quarantine area में इसकी sampling होती है हर product के लिए उसके according quality assurance sample collect किया जाता है और testing के result के basis पर ही material को approved किया जाता है first of all हमको sample receive होते है sample receive होने के बाद में हम verify करते हैं इसका quantity और इसका standard appearance हम सबसे पहले check करते हैं उसके बाद में इसका width, GSM treatment और हम इसका seal check करते हैं और अगर metalized film है तो उसके अंदर हम OD भी check करते हैं और seal भी check करते हैं में CPP का film है MET CPP इसमें हम इसका standard appearance देखेंगे metal और non-metal side देखेंगे फिर बाद में इसका width check करेंगे width check करने के बाद में हम इसका treatment चेक करेंगे कि कि किना treatment इसके ओपर pass हो रहा है CPP का जो standard होता है वो 38 dine का होता है इसलिए हम 38 dine के treatment से इसको check करेंगे और अगर इस तरह से अगर हमारे treatment पूरी तरह से अगर pass होता है film के ओपर तो हम इस material को treatment wise okay कह सकता है और अगर pass नहीं होता है तो हम इससे lower side का treatment इसमें check करके देखते है कि कि कितना इसमें treatment pass हो रहा है और अगर हमारे specific range में अगर treatment नहीं बैट रहा है, हमारे standards के अनुसार अगर treatment नहीं पास होता है, तो हम उस material को reject कर जाते हैं उसके बाद में हम उसका seal चेक करते हैं, seal हम BCPV में तीन बाद चेक करते हैं, तीन जगा से हम seal करते हैं सीलिंग जो होती है, वो फिल्म के अंदर uniform है की नहीं, वो चेक करने के लिए हम एक फिल्म में पाथ जगा पे seal काटते हैं, और चेक करते हैं, कि पूरे फिल्म में हर जगा पे uniform seal value आ रही है की नहीं आ रही है, और इस seal को लेके हमने हम आप इस sealing machine पे, standard है इसका 130 degree सील करने के बाद में हम इस सील को यहां से टिप से काट देते हैं, इस तरह से, ताकि सील पील होके इलोंगेट ना होने लग जाए और seal का type देखते हैं, कि वह किस तरह हो रहा है, जैसे कि यह इलोंगेट हो रहा है, कई बार seal break हो जाता है या फिर पील होता है, तो हम उसको mention करते हैं, रिपोर्ट में कि यह seal break का type कैसा है बेसिस पे हमने अंडर इंस्पेक्शन स्टीकर लगाया है रोल पे. उसके बाद हम on the basis of test result QC OK का स्टीकर रोल पे स्टिक करते हैं. अगर प्रॉडक्ट हमारे स्पेसिफिकेशन को मीट नहीं करता है तो हम ये reject का स्टीकर स्टिक करते हैं और ये material फिर supplier को रिटर्न करते हैं. जो ensure करते हैं कि प्लास्टो कस्टमर्स को मिले सिर्फ टॉप क्वालिटी पैकेजिंग. स्टेट ओफ द आट एक्वेप्मेंट और एक्सपर्ट टीम के साथ प्लास्टो डिटेक्ट करते हैं हर छोटी से छोटी डीटेल. ताकि प्लास्टो कस्टमर्स को मीले flawless और reliable products. वैभ इसी के साथ रोल की quality verify करते हैं. उसके लिए अलग-अलग parameters है जो हम रोल लोड करने के बाद machine पे verify करते हैं. सबसे पहले रोल की direction क्या है? इसके लिए unattreated side हम verify करते हैं. अलग-अलग film का अलग-अलग treatment होता है. जैसे रोल plane है तो इसमें हम जब रोल लोड करते हैं तो पहले treatment चेक करते हैं. ऑपरेटर्स सभी चिजे verify करते हैं और उसी के बाद printing स्टार्ट करते हैं. इसके अलावा machine में shade matching करने के बाद calculate करते हैं. इसके अलावा इस machine में ink auto cooling system है जिसकी वजह से cooling होती है और auto viscosity control है जहां से viscosity maintain होती है. हर process में raw material की और output product जो निकलता है उसकी quality verify की जाती है और report prepared की जाती है. हर process में hourly basis पे process parameter verify की जाती है. printing process में shade matching process critical होती है. shade card में जो inks use हो रही है उनकी drawdown लगाई जाती है और उसको standards के साथ match किया जाता है. और सबसे आखरी में quality persons through approved किया जाता है. हर machine पे planning के साथ साथ job order दिया जाता है. job order में job का complete specification होता है. online qa person और operator पढ़ने के बाद verification sign करते हैं ताकि उसमें कोई wrong specification ना रहे या कोई wrong material यूज ना हो. printing start करने से पहले job card को verify करना बहुत important होता है. ink kitchen में जब ink prepare होती है तो ये हमारा format है जिसमें ink का drawdown लगाते है color wise. और ink machine पे provide करने से पहले ink manager drawdown verification करता है. उसके बाद ही ink issue करते हैं. web of plasto use करते हैं best extrusion lamination machine जो आती है advanced features के साथ. ये cutting edge technology plasto manufacturing process को बनाती है और भी efficient. extrusion lamination machine में raw material की और output product जो निकलता है उसकी quality verify करके report prepared की जाती है. हर processor में hourly basis पे process parameter verify की जाते हैं. हम उसे करते हैं best lamination machine जो latest advanced features से less है. ये technology ensure करती है superior bonding और flawless finish हर product में. lamination machine में QA person mixture में adhesive का temperature maintain रखते है. ऐसी के साथ high machine slider properly work कर रहा है या नहीं इस पे भी control रखते हैं. ताकि adhesive flow continue maintain रहे. lamination के बाद material को hot room में रखा जाता है. curing के लिए हमने hot room record book बनाया है. curing hours monitoring करने के लिए curing control plan बना हुआ है. last to me use होती है slitting machines जिसकी top speed है 800 meter per minute. after lamination slitting operator, machine के parameters set करता है. job start करने से पहले वो parameters online QA person verify करते हैं. उसके बाद हर file का sample collect करते हैं. web of plasto इस्तिमाल करते हैं industry के best multi-layer machines. ये machines हैं सबसे advanced technology से less, जो plasto manufacturing process को बनाती है flawless और efficient. multiple layers का precise combination और superior quality control, plasto की पहचान है. हर एक product जो हम बनाते हैं perfect. जिसमें आपको मिलेगा unmatched durability और perfection. तो हम देखेंगे multi-layer process को online QA person कैसे verify करता है. कौन सा material चल रहा है और कितना percentage चल रहा है. रे सब record में रहता है. plasto standard recipe अलग-अलग grade के बनी हुई है. सो हर एक recipe verified कराना जरूरी हो जाता है. उसके बाद online GSM report होती है. जिसमें job start होते ही पहले online GSM check किया जाता है. हर process में हमने देखा process monitoring reports control planes बने हुए है. machine operator process monitoring report करते हैं और QA person verify करते हैं. वैभफ प्लास्टो में dispatching process पे विशेश ध्यान दिया जाता है. packing से लेकर dispatching तक हर process में products की quality हर समय चेक की जाती है. वैभफ प्लास्टो के पास है सबसे latest technologies जो बनाती है प्लास्टो dispatching process को सबसे खास. वैभफ प्लास्टो latest machinery की help से dispatching process को और भी smooth बनाते हैं. अब तक जैसे हमने देखा कि incoming material से लेके in process और outgoing material तक हम कैसे हमारे product की quality को verify करते हैं, quality को assure करते हैं, तक के defective material हमारे customer को dispatch हो और आस पर उसके application के according, customer उस material को use कर सके और customer रेटिस्पाय रहे, thank you.